हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आपका यूनिवर्स क्लासेज में। तो कैसे आप सभी, हम उम्मीद करते हैं कि आप बढ़िया होंगे। मैं आपसे एक बात कहना चाहता हूं कि यदि आप जब भी संघर्ष के समय होते हैं या फिर आप संघर्ष पीरियड में होते हैं, जब आप तैयारी कर रहे होते हैं तो बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो आपकी टांग खींचते हैं और तरह तरह के ताने देते हैं। आप उससे विचलित कभी भी ना हो और अपनी कंटिन्यूटी बनाए रखें और तैयारी साथ साथ करते रहें। और किसी से जो है बातों से जवाब देने से अच्छा है कि आप उसको अपने काम से जवाब दीजिए, ताकि फिर जो है कभी दोबारा आपके सामने वो मुंह ना खोल पाए। चलिए इसी के साथ शुरुआत करते हैं आज के इस महत्वपूर्ण सेशन की, जो कि सुपर टेट लेखपाल और सी टेट यूपी सभी के लिए कंबाइंड प्रैक्टिस सेट है मैथ की। तो चलिए देखते हैं आज के इस महत्वपूर्ण क्वेश्चन को। दो भाइयों की आयु का अंतर दस वर्ष और अनुपात चार अनुपात पाँच है, उनकी आयु का योग ज्ञात करें। चलिए देखते हैं। इस तरह से क्वेश्चन को लगाने के लिए आपको ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, सिर्फ और सिर्फ आपको कॉन्सेप्ट पर ध्यान रखना है। तो देखिए चार अनुपात पाँच है, अंतर क्या है, आयु का अंतर क्या है, चार अनुपात पाँच है। आयु का अनुपात, आयु का जो रेशियो है चार अनुपात पाँच दिया है और इसका अंतर कितना है, दस वर्ष है, यहाँ पे दिख रहा है। तो कितना एक, इन दोनों का अंतर कितना हो जाएगा एक, और इस एक का मान कितना दिया है, दस दिया है। और क्या निकालना है, उनकी आयु का योग निकालना है आपको। तो योग कितना हो जाएगा, चार और पाँच जोड़ेंगे तो कितना होगा, नौ। इसी नौ का मान निकालना है तो नौ और गुणे दस करेंगे तो कितना आ जाएगा, नब्बे वर्ष आ जाएगा। आपसे यही पूछा गया था कि दोनों भाइयों की आयु का जो योग है कितना होगा, नब्बे वर्ष होगा। अब देखिए इसी क्वेश्चन में यदि पूछ दे कि एक जो पहले भाई के यानी कि छोटे भाई का आयु कितना होगा, तो छोटे भाई का आयु कितना है, छोटे भाई का रेशियो चार है और बड़े भाई का रेशियो पाँच है, तो एक का मान दस है, ठीक है। तो छोटे वाले भाई का मान रेशियो कितना है, चार, तो चार का मान कितना हो जाएगा, चालीस हो जाएगा। इसी तरह से बड़े वाले कितना हो जाएगा, पचास हो जाएगा, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, ये भी आपसे पूछ सकता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक संख्या का बत्तीस प्रतिशत उसी संख्या के सत्रह प्रतिशत से एक सौ बीस अधिक है, संख्या का मान बताना है। और देखिए इसको लगाने के लिए आपको फार्मूला नहीं लगाना है, सिर्फ और सिर्फ आपको क्या रखना है, जब भी ये दो प्रतिशत दिया हो तो आपको इसका कंपेयर करना है। तो बत्तीस प्रतिशत माइनस सत्रह प्रतिशत, इसका मान कितना दिया है, एक सौ बीस दिया है। अब इसको देख लीजिए ध्यान से, तो बत्तीस माइनस सत्रह करेंगे तो आएगा पंद्रह प्रतिशत, और इस पंद्रह प्रतिशत का मान कितना दिया है, एक सौ बीस दिया है। और कोई भी संख्या, कोई भी वैल्यू अपने आप में सौ प्रतिशत होती है, तो आपको क्या करना है, सौ परसेंट का मान निकालना है। यदि पंद्रह परसेंट का मान एक सौ पचास है तो सौ परसेंट की वैल्यू क्या हो जाएगी, तो सौ परसेंट बराबर क्या हो जाएगा, एक सौ पचास और गुणे सौ बटे पंद्रह, ये एक सौ बीस है, सॉरी ये एक सौ बीस है, यहाँ पे भी एक सौ बीस होगा, ये एक सौ बीस है, ये भी एक सौ बीस ही है, एक सौ बीस गुणे सौ बटे पंद्रह करेंगे तो काटेंगे पंद्रह कम पंद्रह, पंद्रह बटे एक सौ बीस, आठ गुणे सौ करेंगे कितना आ जाएगा, आठ सौ आ जाएगा। तो वो संख्या कितनी होगी, आठ सौ होगी, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया गया, बी बिल्कुल करेक्ट है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
दो संख्याओं का मौसा पैंतीस और लौसा पाँच सौ पच्चीस है, यदि उनमें से एक संख्या एक सौ पचहत्तर हो तो दूसरी संख्या ज्ञात करनी है। आपको एक ये फार्मूला याद कर लेना है, पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या, पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या बराबर मौसा गुणे लौसा। अब देखिए मौसा दिया है पैंतीस, लौसा दिया है पाँच सौ पच्चीस और एक संख्या यानी कि पहली संख्या आपको दी हुई है पचहत्तर। तो क्या करना है, इसी फार्मूले में आप रखेंगे तो इस तरह का कोई भी दुनिया का सवाल होगा तो आपके सामने निकल के आ जाएगा। तो देखिए पहली संख्या क्या है, एक सौ पचहत्तर है, तो एक सौ पचहत्तर लिखेंगे। दूसरी संख्या हमको पता नहीं था, हम क्या करेंगे, बी मान लेंगे, बराबर मौसा कितना है, मौसा है पैंतीस और लौसा कितना है, पाँच सौ पच्चीस है। इसको काटिएगा तो ये कट जाएगा पैंतीस पचे, ये पाँच हज़ार में कटेगा लगभग, पाँच सात से काट लेते हैं, सात पचे पैंतीस, सात दूनी चौदह और सात पचे, सात दूनी चौदह, तीन बचेगा, सात दूनी चौदह, तीन बचा पैंतीस, सात पचे पैंतीस, पच्चीस हो गया। फिर से काट लीजिए पच्चीस, पच्चीस से कम पच्चीस, पच्चीस दूनी पचास, दो बचेगा दो बचेगा पच्चीस, पच्चीस से कम पच्चीस। अब इक्कीस गुणे सात करेंगे, इक्कीस गुणे सात, सात एक कम सात, सात दूनी चौदह, एक सौ सैंतालीस। किसमें दिया हुआ है, ये लग रहा है ऑप्शन कुछ गड़बड़ हो रहा है, फिर से देखते हैं इसको। इसको जब काटेंगे, पाँच से काटिए, सॉरी इसमें हमने पाँच से काटा था, पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच तिया पंद्रह, दो बचेगा, दो बचेगा पच्चीस, पाँच पचे पच्चीस, पैंतीस हो गया, फिर कटेगा सात एकम सात, सात पच्चीस पैंतीस। अब देखिए पाँच से कट जाएगा, पाँच एकम पाँच, जीरो, पाँच पच्चीस पचास, एक सौ पाँच, कितना आ गया, एक सौ पाँच निकल के आ गया, जो कि ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है। मौसा गुणे लसा, सॉरी पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या बराबर मौसा गुणे लसा, आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक विद्यालय की छात्र संख्या सौ है, वहाँ दस प्रतिशत वार्षिक दर से छात्र संख्या में वृद्धि हो रही है। दो वर्ष बाद वहाँ की छात्र संख्या कितनी होगी? ये स, यह क्वेश्चन आपने देखा होगा इसके पहले वाले भी वीडियो में, और हमने इसको इसीलिए रखा है क्या ताकि इससे आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाए और जब भी इस तरह का सवाल आपको देखने को मिले तो आप जो है इसको आसानी से इसको सॉल्व कर सकते हैं। देखिए एक विद्यालय की संख्या सौ है तो सौ मानिए, सौ हो गया, वहाँ दस प्रतिशत वार्षिक दर से लगातार वृद्धि हो रही है, तो क्या दस परसेंट बढ़ेगा, संख्या अपने आप में सौ परसेंट होता है, ठीक है। तो सौ में जब दस आप जोड़ेंगे तो कितना, एक सौ दस हो जाएगा ना, तो एक सौ दस हो जाएगा, ठीक है। यही इस तरह से आपको लगाना है। तो पहले वर्ष कितना हुआ, पहले वर्ष हुआ एक सौ दस, तो एक सौ दस और बटे सौ। अब चूंकि दो वर्ष लगातार बढ़ रहा है दस परसेंट की दर से, तो दूसरे वर्ष में क्या हो जाएगा, दूसरे वर्ष हो जाएगा एक सौ दस और बटे सौ। इसको काट लीजिए, जीरो से जीरो कट जाएगा और दो एक जीरो दो जीरो ऊपर और दो जीरो नीचे, कितना हो गया एक सौ इक्कीस। तो दस परसेंट के रेट से यदि बढ़ रहा है जनसंख्या तो दो वर्ष में एक सौ इक्कीस हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। यदि यही पूछेगा कि कितना वृद्धि हुआ तो सौ तो था ही, तो सौ एक सौ बीस में इक्कीस में सौ निकालेंगे तो आएगा इक्कीस। यदि यदि ये पूछता है कि वृद्धि कितनी की हुई दो साल में, तो इक्कीस की वृद्धि हुई। यदि ये पूछता है कि टोटल जनसंख्या कितनी हुई, तो टोटल जनसंख्या एक सौ इक्कीस हो गई, ऑप्शन नंबर बी में करेक्ट है। तो जैसा पूछेगा आपको वैसा बताना है। तो अगला जो क्वेश्चन है, पाँच क्रमागत सम संख्याओं का औसत पचासी है, तो उनमें से सबसे बड़ी संख्या क्या होगी? इस तरह के क्वेश्चन में लगाया हुआ है इसके पहले वाली वीडियो में, तो वहाँ हमने छोटी संख्या पूछा था। अब क्या पूछ रहा है, अब इसमें बड़ी संख्या पूछा है। तो क्या करना है आपको, आपको ध्यान होगा कि क्या बस वही करेक्ट जो आप सोच रहे हैं वही करना है। पचासी लिखेंगे आप बीच में, ठीक है। अब चूँकि सम पूछा है तो पचासी से छोटा सम संख्या क्या हो जाएगा, चौरासी हो जाएगा, और फिर दूसरा क्या हो जाएगा, बयासी हो जाएगा। अब इधर आइए, पचासी से बड़ा सम संख्या छियासी, दूसरा अट्ठासी। अब देखिए अब क्या हो गया, जैसे कि हमने आपसे सभी वीडियो में डिस्कस किया हुआ है कि हमसे क्या पूछा है, बड़ी संख्या पूछा है। तो बड़ी संख्या क्या हो गई, अट्ठासी हो गई, तो अट्ठासी इसका करेक्ट आंसर है। अब चूंकि आपको आप संतुष्ट नहीं है, आप सोच रहे हैं कि हमको वेरीफाई करना है कि क्या सही है कि नहीं सही है, तो औसत क्या होता है, सभी संख्याओं का योग बटे संख्या होता है। तो कितना, अट्ठासी, छियासी, पचासी, चौरासी, बयासी को जोड़ लीजिए, तो आठ और छः चौदह, पाँच उन्नीस, चार तेईस, दो पच्चीस को पाँच, कैरी दो, आठ और दो दस, दस और आठ अठारह, अठारह आठ छब्बीस, छब्बीस आठ चौंतीस, चौंतीस आठ बयालीस, ये हो गया बयालीस। अब संख्या की कितनी संख्या है, एक दो तीन चार पाँच, तो बटे पाँच करिए, तो पाँच पाँच से काटिए, पाँच बटे चालीस, दो बचेगा पच्चीस, पाँच पच्चीस पच्चीस, देखिए निकल के आ गया नहीं आ गया। इन पाँच संख्याओं का औसत कितना आ गया, पचासी आ गया। तो ऑप्शन नंबर सॉरी ये, ये वेरीफाई हो गया, पचासी ही होगा। तो चलिए हम उम्मीद करते हैं आपको यह पसंद समझ में आया होगा। चलिए अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी भिन्न सबसे बड़ी है, तीन बटे पाँच, दो बटे आठ, सात बटे चार या फिर तीन बटे दो। आपको कोई फालतू का वो नहीं लगाना है कि कंपेयर करना, कुछ नहीं करना आपको, डायरेक्ट आपको भाग करना है। तीन बटे पाँच में आप पाँच से भाग करेंगे, तीन बटे पाँच, तीन में पाँच से भाग करेंगे, जब पॉइंट बढ़ाएंगे तो हो जाएगा तीस, तो तीस ये जीरो हो गया, फिर पॉइंट ये तीस हो गया, तो पाँच छः के तीस, जीरो पॉइंट छः। उसी तरह से दो बटे आठ करेंगे, पॉइंट बढ़ाएंगे तो बीस होगा, तो जीरो पॉइंट बीस होगा, तो आठ दूनी सोलह, चार बचेगा, चालीस आठ पच्चीस चालीस, सात बटे चार निकालिए, सात बटे चार और क्या हो जाएगा, चार एक कम चार, तीन बचेगा, नहीं जाएगा, पॉइंट बढ़ाएंगे जीरो जीरो बढ़ाएंगे तीस हो जाएगा, चार सत्ते अट्ठाईस, दो बचेगा, फिर जीरो बढ़ाएंगे चार पच्चीस बीस, वन पॉइंट सेवन फाइव, तीन बटे दो करेंगे, तीन बटे दो, दो एक कम दो, दो एक कम दो, दो पॉइंट दस, यानी वन पॉइंट फाइव। अब पूछा सबसे बड़ी संख्या क्या है, तो सबसे बड़ी क्या है, वन पॉइंट सेवन फाइव है। तो कौन सी संख्या है, तो ये हो जाएगी आपका सात बटे चार, जो कि सी ऑप्शन में दिया गया है। इस तरह से जब भी आप एग्जाम में लगाएंगे तो आपका कभी भी गलत नहीं होगा। या फिर यदि पूछेगा कि क्रम से लगाना है तो क्रम से आप इसको आसानी से लगा सकते हैं। सबसे छोटी संख्या यदि छोटे से बड़ा बोलेगा, सबसे छोटा क्या है जीरो पॉइंट टू फाइव, उससे बड़ा क्या है जीरो पॉइंट सिक्स, उससे बड़ा क्या है वन पॉइंट फाइव, उससे बड़ा क्या है वन पॉइंट सेवन फाइव। तो इसको आप छोटे से बड़े में लगा सकते हैं और बड़े से इसको आप छोटे में भी लगा सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। बारह गेंदों का क्रय मूल्य दस गेंदों के विक्रय मूल्य के बराबर हो तो लाभ प्रतिशत क्या होगा। अब देखिए बारह गेंदों का क्रय मूल्य, क्रय मूल्य का मतलब क्या था सीपी, दस गेंदों का विक्रय मूल्य यानी कि एसपी के बराबर है। देखिए बारह गेंद यदि वो खरीदता है तो दस गेंद जब बेचेगा तो उसका जो, जो पैसा लगाया होगा वो उसको मिल जाएगा, यानी कि उसको दो गेंद का लाभ हो रहा है। ठीक है, फिर से सुनिए, बारह गेंद यदि कोई दुकानदार खरीदता है तो मान लीजिए उसकी कास्ट दस है, दस रुपये है या फिर सौ रुपये मान, सौ रुपये मान लीजिए। लेकिन वो क्या करता है, जब दस गेंद बेच लेता है तो उसका वो जो जो क्रय मूल्य वो लगाया है वो निकल जाता है, तो बचता क्या है उसको, दो गेंद का लाभ होता है। इसी को आपको बताना है, तो इसमें लाभ प्रतिशत क्या होगा। चलिए देखते हैं। बारह सी पी बराबर दस एस पी। आपको बिल्कुल ऐसे ही लगाना एग्जाम में, आप ऐसे लगाएंगे तो आपको कोई भी फार्मूला रटना नहीं पड़ेगा और आसानी से आप इसको ला सकते हैं। अब देखिए बारह सी पी बराबर दस एस पी। अब यहाँ से सी पी कितना आ गया, दस आ गया, और एस पी कितना आ गया, बारह आ गया। अब देखिए C P, C P into S P का आप रेशियो निकाल लीजिए। सी पी कितना है, बारह है, एस पी कितना है, दस है, ठीक है। तो अब देखिए बारह गेंद खरीद रहा है, सॉरी सी पी दस हो जाएगा, थोड़ी मिस्टेक हो गई। सी पी क्या है, दस है, सी पी दस, एस पी बारह, दस खरीद रहा है और बारह बेच रहा है, लाभ कितने कर रहा है, दो का हो रहा है। तो इसको, इसको आपको परसेंटेज में बता लेना है। तो दो गुणे सौ बटे कितने पे आप कंपेयर करेंगे, बारह पे कंपेयर करेंगे, बटे बारह कर दीजिए, क्योंकि बारह ही हमारा क्या है, कास्ट प्राइस है। दो एक कम दो, दो छक्के बारह, फिर दो तिया छः, दो पचे दस, जीरो, पचास बटे तीन। और तो पचास बटे तीन का आप क्या लिख सकते हैं, सोलह सही दो बटे तीन, या फिर पचास बटे तीन ही दिया था, आप किसको यहाँ पे लिख सकते हैं पचास बटे तीन प्रतिशत का उसको लाभ हो रहा है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। चौरासी एम एल सात लीटर का कितना प्रतिशत, कितना दशमलव भिन्न में मान होगा। चौरासी एम एल सात लीटर का कितना मान होगा बताना आपको। तो ये किसके लिए क्या करेंगे आप, सात बटे चौरासी और गुणे सौ काटिए, सात एक कम सात, सात बारह से कट जाएगा चौरासी, और ये काटेंगे दो छक्के बारह, पचास, दो तिया छः, पच्चीस, कितना हो गया पच्चीस बटे तीन। गड़बड़ हो रहा है ये, इसको छोड़ देते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला जो क्वेश्चन है, तीन गुणे अड़तीस गुणे पाँच सौ सैंतीस गुणे एक सौ पच्चीस के गुणनखंड का इकाई का अंक क्या करना है। देखिए इसके लिए आप तो क्या करें, पूरा गुणा करें, लेकिन आपको पूरा गुणा नहीं करना है, आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना है। इकाई का अंक इसमें कितना, तीन है, इसका कितना है, आठ है, दूसरे में कितना है, सात है, तीसरे में कितना है, पाँच है। तीन आठे चौबीस, चौबीस लिखिए। फिर इसका इकाई का अंक लीजिए चार, चार सते अट्ठाईस, फिर इसका इकाई का अंक लीजिए आठ, आठ पच्चे चालीस, और चालीस में इकाई का अंक क्या है, जीरो है, तो कितना हो जाएगा, zero. Option number D correct हो जाएगा। यहाँ से आप इसको बिना पेन उठाए भी इसको आप लगा सकते हैं। देखिए तीन बटे चौबीस, इकाई का अंक चार, चार सते अट्ठाईस, इकाई का अंक आठ, आठ पचे चालीस, चालीस में क्या कहेंगे जीरो, जीरो ही इसका करेक्ट आंसर है। आप इसको देख सकते हैं, डी ऑप्शन करेक्ट है। तो चलिए आज यहीं तक रखते हैं और फिर अगला हम कंटिन्यू करते हैं। वहाँ पे हम आपको बोर्ड पे पढ़ाएंगे, व्हाइट बोर्ड पे। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये सेशन पसंद आएगा। सेशन पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। कभी भी एक बात याद रखिए दोस्त, कभी भी किसी की बातों से डिमोटिवेट ना होइए, उसको अपने काम से जवाब दीजिए ताकि वो बंदा किसी दूसरे को ना बोल पाए या फिर कभी भी किसी के बारे में बोलने से पहले दो बार सोचे। तो चलिए इसी के साथ मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।